नमस्कार, आप सभी का बहुत स्वागत है। वीडियो की सीरीज़ और श्रृंखला को हम शुरू करेंगे। एक अगले मुद्दे पर हम बात करेंगे जहां पर क्या एक आपका जो सबसे ज़्यादा प्रश्न आता है उसके बारे में बात करते हैं। जिस पति पत्नी के बीच में जब लड़ाई झगड़ा बढ़ता है, कोर्ट में मामला जाता है, तो वकील की, कोर्ट की और बाकी जो फीस होती है वो किसे पे करनी पड़ती है, किसे देनी पड़ती है, ये हमारा पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न हम लेंगे जहां हम बात करेंगे कि क्या तलाक लेना ज़्यादा बेहतर है बशर्ते एक ही घर में लड़ते झगड़ते हम रहें। दोनों ही प्रश्नों के उत्तर जानेंगे इस वीडियो में। App Ka Kanoon आपका चैनल है, नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जिससे कानून की जानकारी आपको मिलती रहे, आप तक पहुंचती रहे। आपने शुरुआत अशोक पांडे के साथ की है। चलिए पहला प्रश्न लेते हैं कि अगर तलाक का केस कोर्ट में गया है, ज़्यादातर पति की तरफ से अगर गया है, तो क्या पति को ही वाइफ की जो फीस है वो देनी पड़ती है या जो भी कानूनी खर्चे आते हैं वो देने पड़ते हैं? इसका जवाब ये है कि इन जनरल जो एक नॉर्मल एक जो नियम है वो ये कहता है कि दोनों अपने अपने जो खर्चे हैं वो वहन करेंगे, अपने वकील की फ़ीस, कोर्ट फीस, बाकी जो मिसलेनियस अदर एक्सपेंसेस आने वाले हैं, एक्स्ट्रा खर्चे जो आने वाले हैं, वो दोनों को अपने अपने देना पड़ेगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि पत्नी नहीं कमा रही होती है, वो आश्रित होती है, वो डिपेंडेंट होती है अपने पति के ऊपर, तो उस कंडीशन पर कोर्ट के पास में ये पावर होती है कि वो हस्बैंड को ड्यूटी बाउंड कर सकती है कि वो जो भी लीगल एक्सपेंसेस हैं, कोर्ट के जो खर्चे हैं, वकील की जो फीस है, पत्नी की तरफ से भी वो पति दे। ऐसा काफ़ी मामलों में होता है। अदरवाइज़ अगर एक नॉर्मल सिचुएशन को यदि हम ध्यान में रखें तो दोनों को अपने अपने लिटिगेशन कॉस्ट देने होते हैं। दूसरा प्रश्न, क्या तलाक लेना ज़्यादा बेहतर है बशर्ते कि अनहैप्पी मैरिड लाइफ को हम गुजारते रहें? इसका जवाब है डिपेंड करता है आपका केस कैसा है। कई लोगों के लिए उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो पीस ऑफ माइंड होता है, कई लोगों के लिए ऑब्जेक्टिव फैमिली होता है, कई लोग मिला जुला करके, तो हर एक का अलग अलग सिचुएशन है। लेकिन एक जनरल प्रिंसिपल की अगर हम बात करें तो शादी को तब तक नहीं तोड़ा जाना चाहिए जब तक कि वो अंतिम पड़ाव पर ना पहुंच गई हो divorce के, लास्ट फुटिंग पे जब तक divorce के ना चली गई हो, उस स्थिति पे नहीं चली गई हो तब तक। अब ऐसा कैसे समझें कि वो आखिरी पड़ाव है? पति पत्नी के बीच का जो मनमुटाव इतना ज़्यादा बढ़ जाए कि एक दूसरे को टॉलरेट ही नहीं कर पाए, छोटी छोटी बातों पर बहुत बड़े बड़े विवाद हों, एक दूसरों दूसरे को बिल्कुल भी नापसंद करें, छोटे छोटे बातों को लेकर के बड़े बड़े लड़ाई झगड़े दोनों में हों और एक दूसरे की जान के दुश्मन बन जाएं। जी हाँ, आप समझ सकते हैं कि अब समय आ गया, आपको अलग रहना पड़ेगा। अलग का मतलब divorce नहीं है, अलग का मतलब सेपरेशन है। और अगर फिर सेपरेशन के बाद में भी बात ना बने तो फिर आप तलाक के बारे में बेशक सोच सकते हैं। तो अपनी ज़िंदगी को ख़राब करने से ज़्यादा बेहतर है तलाक ले लेना, लेकिन तलाक आपका अंतिम विकल्प होना चाहिए। ये दोनों प्रश्नों के उत्तर अगर आपको पसंद आए हों कमेंट बॉक्स पे ज़रूर मेंशन कीजिएगा। आपको जानकारी कैसी लगी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और अगर किसी परेशानी के लिए अगर आप करना चाहते हैं बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, लिंक है, जहां से डायरेक्ट अपॉइंटमेंट बुक करके आप कर सकेंगे बात। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ और सुरक्षित रहें।